हेलो दोस्तो अगर आपके पास भी सैमसंग का मुबाइल है और आप अपने सैमसंग मुबाइल में किसी भी एप को हाइड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाज तक देखते रहे हैं इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने सैमसंग मुबाइ किसी भी app को hide कर सकते हैं तो ये कौन सी setting है चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर मैं आपको अपने mobile में Instagram और WhatsApp को hide करके दिखाऊंगा तो मेरे mobile के home screen पर Instagram यहाँ पर और WhatsApp यहाँ पर है settings को open करने के बाद यहाँ पर आपको display का एक option मिलेगा इस पर click करके इसको open करना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है नीचे जाओगे तो यहाँ पर आपको यह वाला एक option मिलेगा home screen इस पर क्लिक करके आपको इसको open कर लेना है अब यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है और नीचे आपको एक option मिलेगा hide apps तो आपको hide apps पर क्लिक करना है जैसे ही आप hide apps पर क्लिक करेंगे तो आपके mobile में जितने भी apps हैं वो सभी यहाँ पर इस तरह से आ जाएंगे तो यहाँ पर आप जिस भी app को hide करना चाहते हैं उसको आपको select कर लेना है जैसे कि यहाँ पर मैं select कर लेता हूँ WhatsApp को और यहाँ पर मैं select कर लेता हूँ Instagram को तो Instagram यह रहा है तो यहाँ पर मैंने दो apps को select कर लिया है उसके बाद में आप यहाँ पर से done पर click कर दीजिए उसके बाद में यहाँ पर से आपके जो mobile में जो भी app आपने select गया होंगे वो hide हो चुके है यहाँ पर से आप यहाँ पर देख सकते हैं home screen पर यहाँ पर Instagram था यहाँ पर WhatsApp था वो यहाँ से चला गया है hide हो चुका है और यहाँ पर मैं app dryer में भी आपको यहाँ पर दिखा देता हूं Instagram यहाँ पर और WhatsApp यहाँ पर था वो भी यहाँ से गयाब हो चुका है क्योंकि वो मैंने यहाँ पर से दोनो apps को hide कर दिया है तो यहाँ पर आप मेरे mobile में पूरे यहाँ पर देख सकते हैं दोने app आपको कहीं पर भी दिखाई नहीं देंगे तो इस तरह से आप अपने Samsung mobile में जो है apps को hide कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको उस app को use करना है तो वो कैसे करेंगे तो उसके लिए आपको क्या करना होगा आपको अपने mobile के app ड्रायर में जाना होगा और यहाँ पर जो उपर search बटन है इसमें आपको उस app का नाम सर्च कर लेना है जैसे कि यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ WhatsApp जैसे मैं WhatsApp सर्च करूँगा तो यहाँ पर मुझे यह app मिल जाएगा इस पर क्लिक करके मैं इसको open करके use कर सकता हूँ और अगर आपको इस app को unhide करना है तो वो कैसे करेंगे उसके लिए आपको फिर से setting में जाना है डिस्पले में जाना है नीचे आपको home screen पर जाना है और यहाँ पर फिर से hide apps पर जाना है और जो दोनों app आपने hide करके रखे हुए उनको आपको यहाँ पर से फिर से इस पर एक बार click कर देना है तो WhatsApp unhide हो गया Instagram भी unhide हो गया अब यहाँ पर आपको done पर click कर देना है यह दोनों app जो है फिर से यहाँ पर मेरे mobile में आ चुके है यहाँ पर सबसे last में आएंगे यह देखिए दोनों app जो है वो सबसे last में यहाँ पर आ चुके है तो इस तरह से आप unhide और hide कर सकते है